नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्नब नायक, आप देख रहे हैं startup gyan और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि क्या chess dot com, Fortnite ये सब भी बैन हो जाएंगे। इसके अलावा क्यों मोटा भाई अंबानी और जेफ अंकल पीछे पड़े हुए हैं फ्यूचर ग्रुप के, और कौन सा ऐसा स्टार्टअप है जिसने इंडिया का सबसे बड़ा सीरीज सी राउंड रेस किया है कंज्यूमर टेक के सेगमेंट में, और alia bhatt ने कौन से स्टार्टअप में इन्वेस्ट कर लिया। ये सब और भी बहुत कुछ इस हफ्ते की सबसे बड़ी स्टार्टअप बिजनेस और funding news के इस वीडियो में। तो वीडियो को आखिर तक देखना और हम जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। पहली न्यूज़ में हम कुछ ऐसे गेम्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं जो कि शायद आंध्र प्रदेश में बैन हो सकते हैं। तो यार कुछ महीने पहले, जैसे कि आपको पता है, इंडियन गवर्नमेंट ने पबजी को बैन कर लिया था। लोगों ने बोला कि उसके बाद कई सारे स्टेट्स जैसे कि तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, नागालैंड, सिक्किम, इन सब ने फैंटेसी गेमिंग ऐप्स को बैन किया हुआ है जिसमें रियल मनी इन्वॉल्व है, क्योंकि उनको कहना है कि यार ये ऑनलाइन गैम्बलिंग को प्रमोट करते हैं।
सह लेंगे थोड़ा सा।
जबकि सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली बोला हुआ है कि यार ये गेम ऑफ स्किल है, ना कि गेम ऑफ चांस। पर इन स्टेट्स के अपने डिसीजन है तो लोगों को तो मानना ही पड़ेगा। पर अब यार आंध्र प्रदेश के C M Y S Jaganmohan Reddy ने हमारे I T minister Ravishankar Prasad को एक लेटर लिखा है जिसमें उन्होंने लिखा है कि यार वो I S Ps यानी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स को बोल के एक सौ बत्तीस वेबसाइट ब्लॉक कर दें जिसमें ऐसे गेम्स हैं जिसके थ्रू लोग ऑनलाइन गैम्बलिंग करते हैं और इससे सोसाइटी में एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। पर जब आप और डिटेल में जाएंगे आपको पता चलेगा कि यार इनमें कुछ ऐसी भी वेबसाइट्स हैं जिनका ऑनलाइन गेमिंग से दूर दूर तक रिश्ता नहीं है, बट फिर भी उनको इस लिस्ट में रखा हुआ है। जैसे मिनी क्लिप डॉट कॉम, ऐसे प्रॉक्सी वेबसाइट जिसमें आप Fortnite, League of Legends, chess dot com ये सारे गेम्स भी डाउनलोड करते हो, इन सबको भी आंध्र प्रदेश के सी एम चाहते हैं कि यार बैन हो जाए। अब अगर ये न्यूज़ सुन के आपको लग रहा है कि मतलब तो भैया बात तो बिल्कुल सही है।
कुछ भी,
अब एक्चुअल में ये बैन होंगे कि नहीं वो तो यार टाइम ही बताएगा, बट यार आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट को भी एक और बार चेक करना चाहिए कि यार जो ऐप्स ऑनलाइन गैम्बलिंग को प्रमोट करती हैं उन्हीं को ही बैन किया जाए। चेस डॉट कॉम इन सबको बैन करके क्या ही फायदा, वैसे ही पैंडेमिक चल रहा है, लोग बाहर तो जाके खेल नहीं पा रहे, ऐसे गेम्स खेल के घर पे टाइम पास कर रहे हैं। अब इनको भी बैन कर दोगे तो लोग बोलेंगे ना कि यार
हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या।
अच्छा यार मैं हमेशा बोलता हूँ कि यार आप Twitter और इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर लो। अब तो मैं हर दिन इंटरेस्टिंग स्टोरीज यहाँ सब पोस्ट कर रहा हूँ, जैसे कि एक टीचर कैसे मिलियनेयर बना, या फिर जो वाइट हैट जूनियर के एड्स बैन हुए उनके बारे में, और भी कई सारे ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स मैं इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में शेयर करता रहता हूँ। तो Twitter इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से आके वहाँ फॉलो करो। दूसरी न्यूज़ में जो फ्यूचर ग्रुप के लिए amazon और reliance लड़ रहे हैं वो थोड़ा बहुत डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो अगस्त में आपने न्यूज़ सुनी होगी कि यार reliance इंडस्ट्रीज लिमिटेड किशोर बियानी के फ्यूचर ग्रुप के रिटेल, होलसेल, वेयरहाउस और लॉजिस्टिक्स बिजनेस को चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए में खरीद रहा है।
और इससे मोटा भाई अंबानी को फ्यूचर ग्रुप के जो Big Bazaar, Food Hall, Brand Factory, ये सारे ब्रांड्स का भी एक्सेस मिल जाएगा। पर फ्यूचर ग्रुप का यार कर्जा धीरे धीरे बढ़ ही रहा था और जब पैंडमिक आ गया तो सही में यार पानी सर के ऊपर चला गया और बैंक्स ने भी बोला कि यार तुम हमारे पैसे वापस दो, अब तो तुम्हारा मुश्किल लग रहा है। तो फिर किशोर बियानी को अपने फ्यूचर ग्रुप को बेचना पड़ा और उस टाइम में सबसे ज़्यादा पैसे तो मोटा भाई अंबानी के पास ही थे, तो उन्होंने अपना ऑफलाइन एक्सपेंशन और नेक्स्ट लेवल पे पहुंचाने के लिए खरीद लिया फ्यूचर ग्रुप को। पर यहाँ पे मोनोपोली सिर्फ मोटा भाई अंबानी नहीं बल्कि amazon भी क्रिएट करना चाहता था, इसलिए उन्होंने पिछले साल ही फ्यूचर कूपन्स, जो कि प्रमोटर फर्म है फ्यूचर ग्रुप का, उसका उनचास परसेंट करीब दो हज़ार करोड़ रुपए में लिया था। और उनका डील में उन्होंने बोला था कि यार वो फ्यूचर ग्रुप के कुछ प्रोडक्ट्स अपने amazon ऑनलाइन स्टोर में भी डालेंगे और डिलीवरी में भी जो फ्यूचर ग्रुप के इतने सारे रिटेल प्रेजेंस है उसको यूज़ करेंगे। अब ये बात सुन के आपको लग नहीं रहा कि यार ऐसी सिमिलर चीज़ें तो यार जियो मार्ट भी करने की सोच रहा है कि यार ऑफलाइन दुकान से अपनी डिलीवरी को और तेज़ी से करे। तो यहाँ पे जब न्यूज़ आई कि यार reliance ने खरीद लिया फ्यूचर ग्रुप को, तो amazon को तो यार सही में झटका लगा। पर उन्होंने बोला कि यार अब हमें अपना ब्रह्मास्त्र यूज़ करने का टाइम आ गया है, क्योंकि उनके हिसाब से यार ये फ्यूचर ग्रुप जो उनका एंटी कॉम्पीट क्लॉज था वो फॉलो नहीं कर रहे हैं और जो राइट टू फर्स्ट रिफ्यूजल था वो भी फॉलो नहीं हुआ। उनका कहना है कि यार फ्यूचर ग्रुप ने तो यार हमें इन्फॉर्म भी नहीं किया इस डील के बारे में। पर फ्यूचर ग्रुप का कहना है कि यार हमने अपने कंपनी के कुछ स्टेक ही नहीं बेचे हैं, हम तो सिर्फ एसेट्स बेच रहे हैं, तो इन्फॉर्म करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो अब फाइनली amazon कोर्ट में गया है इस केस को लेके। अब वो तो टाइम ही बताएगा कि यार एक्चुअल केस किसके फेवर में आती है। बट यार फ्यूचर ग्रुप पे कंटिन्यूसली प्रेशर बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि यार लोन तो उनको वापस करना ही है और लोन की डेडलाइन आती ही जा रही है। तो देखना पड़ेगा कि यार फ्यूचर ग्रुप इस कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम से कैसे बचता है। तीसरे न्यूज़ में हम डिस्कस कर लेते हैं कि यार अभी भी आप harley davidson के बाइक्स कैसे इंडिया में खरीद सकते हैं। तो यार जब अभी रिसेंटली harley davidson ने बोला कि वो इंडिया मार्केट को एग्जिट करने वाला है, तो काफ़ी लोग परेशान हो गए थे कि यार हमें तो जाके बाइक खरीदनी थी, अब हम क्या करेंगे। या जिन्होंने बाइक ली हुई थी उन्होंने बोला कि यार हमें जो सर्विस के बाद पार्ट्स चाहिए होंगे वो हमें कैसे मिलेंगे। तो ये सारे प्रॉब्लम्स का अब सोल्यूशन मिल गया है, क्योंकि वैसे तो हार्ले चालीस ग्लोबल मार्केट्स को एग्जिट कर रहा था, उसमें से इंडिया भी एक है, पर अब उन्होंने हीरो के साथ टाई अप कर लिया है और हीरो ने बोला है कि यार वो harley davidson के लिए सेल, सर्विस और डिस्ट्रीब्यूशन सब मैनेज करेगा। और इसके अलावा उनका जो राइडिंग गियर है, मर्चेंडाइज है और जो harley davidson के और भी जो गियर है वो सब भी बेचेंगे। तो harley davidson का प्रेजेंस इंडिया में बना रहेगा, उसकी टेंशन आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी जैसे कि harley davidson काफ़ी मार्केट से एग्जिट कर रही है, पर सत्रह ऐसे मार्केट्स हैं जिसमें उन्होंने ऐसे टाइप्स किए हुए हैं, तो इसमें harley davidson का भी फ़ायदा है ही, क्योंकि उनका मार्केट में प्रेजेंस रहेगा। और अगर आप हीरो की तरफ से देखेंगे कि यार हीरो ना बड़े बाइक्स के सेगमेंट में एंट्री मार ही नहीं पा रहा। उनकी सबसे बड़ी खुद की बाइक दो सौ पच्चीस सीसी की करिश्मा जेड एम आर थी, वो भी अब उन्होंने दो हज़ार उन्नीस में बंद कर दी है। और धीरे धीरे ये जो बड़ी बड़ी बाइक्स हैं इनका ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से हो रहा है, तो इसमें बहुत बड़ा पोटेंशियल है। तो इसमें हीरो को भी काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि यार harley davidson की जो सबसे कम इंजन वाली बाइक है ना, वो भी साढ़े सात सौ सीसी की है। तो अब दोनों मिलके काम करेंगे, बट यार एक्चुअल बेनिफिट तब होगा जब हीरो harley davidson के साथ मिलके एक बाइक बनाएगा जो वो सस्ते प्राइस में बेच पाए। अब वो ये एक्चुअली में कर पाते हैं कि नहीं वो तो यार टाइम ही बताएगा। बट आप में से कितने लोगों को harley davidson पसंद है कमेंट्स में ज़रूर बताना। अब बढ़ते हैं funding news की ओर, जानते हैं कि यार किस स्टार्टअप को कितने मिलियन डॉलर्स की फंडिंग मिली है इस हफ्ते। पहली और सबसे बड़ी funding news ये है कि यार Bangalore based fresh fish and meat supply and e commerce startup ने अपने सीरीज सी राउंड में, अभी सुन के हैरान होने वाले हो, एक सौ इक्कीस मिलियन डॉलर्स की फंडिंग रेज कर ली है, जिसको लीड किया है इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ दुबई ने। तो ये एक इंडियन स्टार्टअप का सबसे बड़ा सीरीज सी राउंड है कंज्यूमर टेक के सेगमेंट में। तो इससे आपको थोड़ा बहुत तो आइडिया लग ही गया होगा कि यार freshtohome किस लेवल पे ऑपरेट कर रही है। तो freshtohome की शुरुआत दो हज़ार पंद्रह में हुई थी और बेसिकली वो फार्मर्स और फिशरमैन को कोल्ड स्टोरेज सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं और डायरेक्टली कस्टमर्स को फ्रेश फिश और मीट प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करते हैं। तो इसके लिए उनकी लॉजिस्टिक्स काफ़ी ज़बरदस्त है और वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और आई ओ टी का भी यूज़ करते हैं। और उनका कहना है कि यार वो दुनिया के fully integrated online fish and meat e commerce company है। तो अभी तो उन्होंने यू ए ई में भी एक्सपैंड कर लिया है, पर इस फंडिंग की मदद से वो और भी जगहों पे एक्सपैंड करेंगे जैसे कि सऊदी अरेबिया। तो देखते हैं कि यार इस फंडिंग के बाद कैसे fresh to home next level पे स्केल अप करता है। दूसरी funding news ये है कि यार video editing and content creation startup invideo ने अपने सीरीज ए राउंड में पंद्रह मिलियन डॉलर्स की फंडिंग रेज कर ली है। तो invideo की शुरुआत पिछले साल दो हज़ार उन्नीस में ही हुई थी और उनका बेसिक फंडा ये है कि यार आप बहुत आसानी से, बहुत जल्दी और बहुत कम पैसा खर्च करके अपनी वीडियोस एडिट कर पाओ। तो इनके वेबसाइट में आपको कई सारे टेम्पलेट्स मिल जाएंगे, आप आर्टिकल्स को भी वीडियोस में कन्वर्ट कर सकते हो और इस फंडिंग की मदद से वो अपने प्रोडक्ट को और इम्प्रूव करने वाले हैं और cross device video creation suite पे भी और काम करेंगे। तो देखना पड़ेगा कि यार invideo और क्या क्या नए नए फीचर्स अपने सॉफ्टवेयर में लेके आता है, क्योंकि यार ये सेगमेंट काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है। आपको पता है बहुत महंगे Adobe Premiere Pro, Final Cut Pro ऐसे भी सॉफ्टवेयर हैं और फ्री वाले भी सॉफ्टवेयर हैं। तो इनका एक फ्री प्लान भी है, फिर बिजनेस प्लान दस डॉलर पर मंथ का है और बिजनेस प्लान तीस डॉलर पर मंथ का है। तो देखना पड़ेगा कि यार invideo इस फंडिंग की मदद से कैसे नेक्स्ट लेवल पे स्केल अप करता है। अगली funding news ये है कि यार बॉलीवुड एक्टर alia bhatt ने अनडिस्क्लोज्ड अमाउंट इन्वेस्ट कर लिया है nykaa में। तो अगर आपने मेरे पिछले हफ्ते की startup news की वीडियो देखी होगी तो उसमें मैंने आपको बताया था कि यार कटरीना कैफ ने भी अनडिस्क्लोज्ड अमाउंट इन्वेस्ट किया था nykaa में। तो कटरीना कैफ का तो अपना ब्रांड के ब्यूटी ऑलरेडी है ही nykaa के साथ, तो क्या पता alia bhatt भी अपना ब्रांड लॉन्च कर दे। वैसे nykaa इसी साल यूनिकॉर्न बनी थी जब उन्होंने एक सौ सरसठ करोड़ की फंडिंग उठाई थी स्टेटव्यू कैपिटल से, और वो प्रॉफिटेबल कंपनी भी है, तो काफ़ी ग्रोथ पोटेंशियल तो nykaa में है ही। और अब क्योंकि यार वो बॉलीवुड एक्टर्स से फंडिंग रेस कर रहा है तो सारे एक्टर्स के साथ अलग अलग ब्रांड बनाएगा, तो इससे उनको एक कॉम्पिटिटिव एज मिलेगा। अब देखना पड़ेगा कि यार एक्चुअली में alia bhatt कैसे कोलैबोरेट करती है nykaa के साथ, वो तो टाइम ही बताएगा। तो दोस्तों ये थी इस हफ्ते की सबसे बड़ी स्टार्टअप बिजनेस और funding news. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और नीचे कमेंट करना कि वीडियो कैसी लगी। चैनल को पक्का से सब्सक्राइब कर लेना और घंटा दबा देना ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। इंस्टाग्राम का लिंक, Twitter का लिंक सब डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से आके फॉलो करो। आगे हम ऐसे ही स्टार्टअप बिजनेस मोटिवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड बातें करेंगे, तो जल्दी मिलते हैं एक नई और जानकारीपूर्ण वीडियो के साथ। धन्यवाद।